प्रेट एरियास में उसमें हमने दो एक्सेस लिये थे बारालाचा की तरफ मोवमेंट का लिया था और दूसरे एक्सेस हम लिए पुझुम पास की तरफ इसमें हमने टोटल जो चॉपर थे एक मी 17 जो बड़ा चॉपर है उसके लावा हमने एडवांस लाइट हेलिकॉप्टर यह थे जिसको हम ध्रूब बोलते हैं और इसके लावा दो हमारे एडिशनल चॉपर आये थे चीता जो स्पेसिविकली लाइट अल्ट्रा लाइट वेट चॉपर होते हैं जो कहीं को भी लेंड कर जाते हैं अभी तक आज जो एयर लिफ्ट हुआ है उसमें 63 लोग आगे हैं 63 जिसमें से तीम जो है जो है जमन सेटिजम हैं और बाकी सब भार्तिय मों हैं इसके लावा हमारा जो पैरलल जो सर्च और रेस्क्यू अप्रिशन है उस और कुछ बचे भी हैं तो साथ लोगों को हमने आज रेस्क्यू कर दिया है उसमें हमारी जो मांटनेरिंग इस्टिट्यूट की मनाली की जिस्पा में सेंटर है उसकी और हमारे डिस्टिक अड्मिस्टेशन लोहल्स पर दिया इन्होंने कंबाइंड लीग जो एफर्ट्स क का हमारे जो एरलिफ्ट का जो अपरेशन है लगवक सौ के करीब हमारे जो आकड़ा है टच हो गया है अभी हमारे कुछ सौटी यानि बाकी है इसमें से उमीद जताई जा रही है कि 10 से 15 लोग जो रेस्क्यू है वो हो जाएंगे और जो हम बाई रूड जो टनल के थू हम ज क्रॉस करवाई है तो रोतांग टनल के थू हमारा आप तक का लगबद बारसों के करीब का आकड़ा हमारा हो जाएगा लगबद सुबह हमारा अभी हम बैट के इस चीज़ को डिसाइड करेंगे सुबह हम फ़र्स टाइम जितना जल्दी हो सके छे बजे साड़े चे के किया है जो लोग है और वहां पे ऐसी पैनिकी वाली सिचोशन है प्रंटु हमारा पूरा इसमें एफर्ट्स हैं कि कल तक हम उस एरिया को पूरा इवक्वेट कर लेंगे इसके अलावा बारालाचा की तरफ अभी कुछ वाड़िया है उसमें कुछ आज रेस्क्व हो जाएं और दूसरी साथ कुझण दराजों की हमारा स्पिती वाली की तरफ हमारा जो रोड जाता है उसमें भी उन्होंने कारिया स्टार्ट कर दिया था सुबहें और काफी आगे तक हमारा फ्रेस्ट है अब अब बातल से अभी पीछे है बातल अभी नहीं पहुंचा है चत्रू च तो हमारा रोड काफी हाथ तक थ्रू हो जाएगा जी